नमस्ते किसान भाइयों, आज मैं आपको वेस्ट डिकम्पोजर की वजह से मेरी ज़मीन में क्या परिवर्तन हुआ इसके बारे में अभी लाइव दिखाना चाहता हूँ। अभी देखिए किसान साथियों, ये आप ज़मीन देख रहे हैं पूरा। पिछले साल मैंने यहाँ पे हल्दी की क्रॉप ली थी और वेस्ट डिकम्पोजर और गोकृपा अमृतम दोनों ही छोड़ा था मैंने। और गोकृपा अमृतम मैंने बाद में छोड़ा था, मतलब शुरुआती के पहले छः महीने मैंने वेस्ट डिकम्पोजर ही डाला था बहुत सारा, हर दस दस दिन में रूटीन फॉलो किया था। तो इतना चमत्कारिक रिजल्ट मिला किसान साथियों। अभी देखिए ये आप ज़मीन देख रहे हैं क्योंकि ये पूरी सफ़ेद सफ़ेद जैसा कलर है और इधर बाजू में देखिए ये पूरा काला मतलब ब्राउन कलर हो चुका है पूरा। तो ये पूरी मिट्टी सफ़ेद थी, लेकिन गौकृपा अमृतम और वेस्ट डिकम्पोजर की वजह से मिट्टी का कलर भी चेंज हो गया और उसकी प्रोडक्टिविटी भी अच्छी हो गई, मतलब गुणवत्ता अच्छी हो गई। तो ये मैं प्रूफ के साथ दिखाना चाहता हूँ किसान साथियों। ये आप देख सकते हैं, और पता नहीं आप वीडियो में कितना अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ये देखिए, और इस साइड की ज़मीन देखिए, क्योंकि यहाँ पे मैंने पूरा ड्रिप इरिगेशन किया था और ड्रिप बिल्कुल यहाँ तक आती थी और इतना जो इतना जो गैप था ये हमने चारा लगाने के लिए छोड़ दिया था। यहाँ ड्रिप नहीं थी, वहाँ से खुले पानी से यहाँ पे छोड़ा जाता तो यह इतनी जगह पे वेस्ट डिकम्पोजर नहीं पड़ा है, ये इतनी जगह पे, और यहाँ से बिल्कुल पूरा वेस्ट डिकम्पोजर का इस्तेमाल हुआ है, इसलिए मैं ये आपको डिफरेंस दिखा सकता हूँ। तो ये चमत्कार से कम नहीं है किसान साथियों, ज़रूरत है इसको कंसिस्टेंटली फॉलो करने की, और रिजल्ट तभी आएगा जो रूटीन फॉलो करेगा। अब तक मुझसे बहुत सारे किसान ये कल्चर लेके गए हैं, लेकिन जब मैं उनका फॉलोअप लेता हूँ कि भाई आपने इस्तेमाल करना चालू है क्या नहीं, तो लोग बहुत किसान बहुत बहाने बनाते हैं कि हमें समय नहीं मिल पाता, ये हुआ वो हुआ। तो इससे समझ आता था कि लोग ले तो जाते हैं लेकिन काम नहीं करते, बिल्कुल कंसिस्टेंटली फॉलो नहीं करते। मुश्किल से दो चार पाँच प्रतिशत लोग ही इस काम को फॉलो करते हैं और उन्हीं को रिजल्ट देखने को मिलता है। अभी मैं अगला एक और एक वीडियो डालूंगा जो केले की फसल का है, जो उन किसान भाइयों ने वेस्ट डिकम्पोजर का काफ़ी अच्छी इस्तेमाल किया है और पूरे हमारे एरिया में वैसी केले की फसल किसी के भी नहीं है। तो ये भी आपको मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, उनका क्या सेटअप है, उनका इस्तेमाल करने का करने का तरीका क्या क्या है, सब दिखाऊंगा। ये मैं ज़मीन दिखाना चाहता था क्योंकि अभी रासायनिक का इस्तेमाल इतना बढ़ चुका है कि लगभग सभी किसानों की खेती अभी ज़मीन बहुत ख़राब हो चुकी है और उनकी प्रोडक्टिविटी दिन पर दिन अभी कम होती जा रही है और धीरे धीरे किसान पूरा कर्जे में डूब रहे हैं। तो इसीलिए मैं दिखाना चाहता था कि इसमें ताकत इतनी है कि ज़मीन की तकदीर बदल देता है, मतलब पूरा उसका स्ट्रक्चर ही बदल जाता है, पूरा ब्राउनिश कलर जैसा हो जाता है।
देखिए, और देखिए मिट्टी अभी इसमें जो किया है, हमने गहरी जुताई की हुई है। और देखिए बिल्कुल मुलायम है मिट्टी बिल्कुल भी, देखिए। तो बहुत ही शानदार रिज़ल्ट है। और किसान साथियों, आप अगर कितना भी वीडियो देख लो, आपको सच्चाई का पता तभी चलेगा, तभी फिर आपका सेटिस्फेक्शन तभी हो पाएगा जब आप इस काम को खुद करोगे। उसके सिवा कोई ऑप्शन ही नहीं है किसान साथियों। ऐसा आप कुछ कितना भी कुछ वीडियो देख लो, आपको फ़ायदा नहीं मिलने वाला। आप अपने फ़ील्ड पे इस्तेमाल कीजिए और चमत्कार देखिए। और मेरी रिक्वेस्ट है, भले ही आपकी फ़सल चार महीने की हो, छः महीने की हो, आप कंसिस्टेंटली फॉलो कीजिए। मतलब हर दस दिन में देना ही है। दो दिन आगे पीछे चलेगा मतलब महीने में कम से कम तीन बार आपको छोड़ना है। और आपकी कैपेसिटी कितनी भी हो आर्थिक रूप से आप कितने भी सक्षम क्यों ना हो, सिर्फ़ एक एकड़ से शुरुआत कीजिए। फिर आपको ज़मीन में भी बदलाव दिखेगा, फ़सल में भी बदलाव दिखेगा और तभी आपको पूरा प्रूफ हो जाएगा। ठीक है? जय हिंद।